जै मातादी दोस्तों स्वागत करता हूँ आपके अपने पसंदीधा चैनल पर मेरे प्यारे दोस्तों अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक शेयर जरूर किया गरो कल का जो रिजल्ट रहा था दिल्ली बजार 80 के साथ शुरू हुआ फरिदाबाद 73, गाजियाबाद 03, गली 04 दिशावर में 68 देखने को मिली है जो हमने क्रोसिंग रखी थी उसके हिसाब से अगर बात करें तो हमारी सिर्फ और सिर्फ दिशावर में 68 पास हुई है हमारे पास 4 का अंक था हमारे पास 8 का अंक था हमारे पास 0 नहीं थी जो कि आपको 3 बार देखने को मिली है हमारे पास 3 तिगगी भी नहीं थी जो की आपको दो बार देखने को मिली है जिस कारणवस आपकी क्रोसिंग फेल हुई है ये जो क्रोसिंग के अंक नीचे आपने देखे हैं ये वही क्रोसिंग के अंक हैं जो दो दिन पहले ओल्डे अपनी क्रोसिंग पास हुई थी उसमें सिर्फ साथ का अंक नहीं था, बाकि अपना आठ, तीन, जीरो, चार, छे, नो, सबी अंक थे तो कंपनी अभी उसी ट्रिक पर चल रही है, वही क्रोसिंग के अंक लगातार इस्तेमाल कर रही है ये तो हमने समझ लिया, सीख लिया, अब यहां से 80, 73, 03, 04, 68, क्या कुछ लेकर आ सकती है इसके अलावा जो तारीक है, 26 तारीक, दिन शनिवार का, अठा सबूत है कि फिर से पास हुआ है मैंने इग्नोर करके पंजे पर विश्वास दिखाया कि भीया, पंजा दुबारा कोल सकती है कमपनी क्योंकि जो ट्रिक पैटर्न कमपनी ने दिये थे, वो यही संकेत कर रही थे इसलिए मैंने अपनी क्रोसिंग में अपना जो दिशावर की लोकेशन है, उसमें अठे तिकी थोड़ा सा विश्वास कम दिखाया था तो यहां से सनिवार के हिसाब से, तारीक के हिसाब से, ये खुली हुई जोडियां, क्या कुछ संकेत दे रही है इन्हें समझने की कोशिश कीजिएगा, अगर पसंद आए, अगर लगे कि एक भी जोड़ी आपको हिट कर रही है आपको दिख रही है कि यार ये जोड़ी नोंने बहुत अच्छी बताई है, उसका इस्तेमाल आप बड़िया तरीके से कर सकते है मैं विद लोकेशन गेम बताने की कोशिश करूँगा, गेम अगर पास होती है तो बहुत बड़ी पासिंग बदलती है उसकी अगर गेम फेल होता है तो मुझे नहीं लगता किसे कोई दिक्कत होनी चाहिए क्योंकि जो मैं आपको चीजे समझाऊंगा, सिखाऊंगा, पैटर्न, अंक गडित, नंबर उसी परकार चलते हैं आपको फाइदा भी दिलवाते हैं, आपको नुकसान भी दिलवाते हैं तो अब यहां से खेल शुरू करते हैं, खेल शुरू होगा सबसे पहले क्रोसिंग के अंकों से भया क्रोसिंग के अंकों में आपके लिए आठ का अंक, छे का अंक, तीन का अंक, चार का अंक, जीरो और सत्ता ये फाइदेबन साबित रह सकते हैं अठे के दिन अभी चल रहे हैं लगातार बढ़िया काम करके दे रहा है पहली चीज दूसरी चीज ये कल भी अठा महतवपूर्ण था आज भी अठा महतवपूर्ण है शनिवार का दिन है अठा एक बार ओल्रेडी 68 के रूप में खुल चुका है अब यहां से अठा एक दो जोड़ी और बनाने के चांस बनाएगा तो उस पर एक बार आप नजर मार लेना चे का अंक कल मेरी महतवपूर्ण अंकों की सूची में था बड़िया चांस थे इसके खुलने के लेकिन कमपनी ने काफी लेट कर दी आते आते जो की 68 के रूप में खुला है तिग्गी का अंक मैं आज वापस अपनी क्रोसिंग में जोड़ रहा हूँ क्यूंकि इस अंक को मैंने कल छोड़ दिया था और कल इसने अपना दो बार जलवा दिखाया है चार का अंक आपका इसलिए महत्तपूर्ण है क्यूंकि बहिया जब कभी आप शनीवार के रिकोर्ड जाकर हल फिला लिया रिकोर्ड देखोगे तो चार का अंक खुल रहा है बिंदी का अंक लगातार काम करके दे रहा है एक बार दो बार तीन बार इससे पहले जाओगे तब भी 0-3 लगातार खुल रही है 0-4 अपना रिपीट में खुल रही है तो इन सब चीजों को अगर हम समझ लेते हैं सीख लेते हैं तो हमें अपनी क्रोसिंग को अच्छा करने में मदद मिलती है साथ का दिन है आज साथ तरिक ये साथ का जो अंक है आपको 80-68 से मदद देगा हेल्प करेगा और इसके अलावा सत्ता भी शनिवार का काफी अच्छा मजबूत अंक है चाहें तो एक बार खुल जाए चाहें तो दो बार खुल जाए वो सब आपको रिजल्ट आने के बाद खुद स्वयम पता चल जाएगा कि भईया ये कितने बहतरिन अंक गडित की चर्चा मैंने सुनी थी और मैंने द कितना किफाइती है कितना फायदे मंद है और कितना नुकसान दायगा है क्योंकि आप जबी कंपेरिजन कर पाओगे अच्छा सा जबी आप आकलन कर पाओगे जब आप अच्छे से वीडियो को सुनोगे समझोगे ये तो क्रोसिंग के अंकों की बात हो गई एक एक अंक इस फरक नहीं पढ़ने वाला हमें में मोटो होना चाहिए कि दो गेम पास हो जाएं मजा जाएगा अब दो गेम शुरुवात में पास हो जाएं या दो गेम आखरी में जाके पास हो रही है ये सब देखने वाली बात होती है किसमें कितना धहरे है क्योंकि ये रोजाना का खेल है रोजाना इसी परकार चलता है कभी शुरुवात में गेम पास हुआती है कभी यहां पर फेल होती है यहां पर पास हुआती है कभी सब में फेल हो जाती है कभी सब में पास हुआती है तो यह सब चलता रहेगा यह तमाशा है इस तमाशे का हम हिस्सा है अब यह तमाशा कितने मनोरंजन तरीके से देखना है और कितना ही आपको यह मजबूरी में देखना है यह सब आपके उपर है कि वह आप इस तमाशे में कैसे सम्मिलित होते हो अब यहां से जो बात होगी वो होगी भईया विद लोकेशन खेल की जोडिया मजबूत हैं चांस बना कर दे सकती है फाइदा करवाने की उमीद रह सकती है समझने के लिए आपको अच्छे से सुनना पड़ेगा फिर विचार करना पड़ेगा कि इस्तिमाल की जाएं या ना की जाएं सबसे पहले फ्रेम में 80 के ऊपर 80 रिपीट होने के चांस बन रहे हैं ये सबसे पहला फ्रेम है इसके अलावा यहां पर एक 85 खुलने के चांस बन रहे हैं जो की अपनी राशी में से ये खोल सकता है 0-3 भी यही संकेत कर रही है कि 80-85 खुलने के चांस है 68 से भी घटाना बढ़ाना हो सकता है तो काफी अच्छे चांस है 80-85 के ये तो हो गई आपकी रिपीट जोड़ी के सिस्टम से जो खेल निकाला है इसके अलावा जो खेल आपका बदला है जो ट्रिक पैटन यहाँ पर लग सकता है उसमें जो मुझे संकेत मिल रहा है कि भी असी के उपर 63 के समीकरण काफी अच्छे बनेंगे इसकी फैमिली में से आता है इसके अलावा तीन दिन पहले यह जोड़ी खुली हुई है तो यहाँ से यह चांस बना रहा है यह 63 का ठीक है इसके अलावा यह जो 70 का जो मैं खेल लख रहा हूँ आपके लिए यह शनिवार के दिन काफी मजबूत रहता है चांस बनाता है 80 के घटते करम में 70 होने के चांस काफी अच्छे है जिस परकार से यहाँ पे आपने 03 देखी है कल यह 03 कहां से खुली थी यह खुली थी फरिदाबाद की 04 से घटाने पे और जो 73 खुली थी यह खुली थी आपकी गाजियाबाद की 89 से 89 की राशी अगर करोगे तो 74 होती है 84 से घटाते करम में 73 अगर आप अंकगडित समझना चाते हो सुनना चाते हो सीखना चाते हो तो आपको इन सब पहलूँ पर नजर बनाकर रखनी पड़ेगी तब ही आप खेल को समझपाओगे कि कमपनी घटा रही है या बढ़ा रही है कमपनी राशी में खेल उतार रही है या ट्रिक पैटन दे रही है जब आप ये सब चीजे सुनना समझना शुरू कर दोगे तो आप स्वैम से भी जोडियां बनाना सीख जाओगे तो यहाँ पर ये चार जोडियों का खेल बन रहा है ये हरे पैंसे इसलिए रखी गई है क्योंकि ये ट्रिक जोडिय है पैटन की जोडिय है यहाँ पर जो अंक आपका फाइदे मन साबित हो सकता है तो भाईया मैं रिपीट पे थोड़ा सा हरुफ मैं रिपीट पे ज़्यादा विश्वास दिखाता हूँ तो मैं अठे पे ज़्यादा विश्वास दिखाऊँगा क्योंकि अठे का आज दिन है शनिवार का दिन है तो आपको ये जोडिय देखने को मिल सकती है काफी अच्छे समीकरन चांसिस के साथ तो ये चार जोडियों का खेल है रिपीट सिस्टम में इस परकार से खेल हो सकता है असी के उपर 63-70 का चांस जो बन सकता है वो मैंने आपको समझा दिया है कि क्यों बन रहा है कैसे बन रहा है अब यहाँ से बढ़ते हैं आगे फरिदाबाद की लोकेशन में फरिदाबाद में 73 खुली हुई है 73 के उपर क्या कुछ बहतरिन है जो आपके लिए किफाइती साबित हो सकता है तो यहाँ पर सबसे पहले अठे पर विश्वास दिखाएंगे और तिग्गी पर विश्वास दिखाएंगे तरासी आ सकती है इस जोड़ी के खुलने के चांस इसलिए भी ज़्यादा मजबूत होंगे तरासी जो है अपने आप में फैमली होती है अठे की राशी जो होती है और तिग्गी की राशी होती है वो अठा होती है ठीक है तो जोड़े की गेम है इसमें से समीकरण काफी अच्छे बन सकते हैं लोग इस्तेमाल करेंगे तिग्गी इस्तेमाल कर लें तो अठा इस्तेमाल ना करें या पता अठा इस्तेमाल कर लें तो तिग्गी इस्तेमाल ना करें तो ये सब चीजें देखी जाती है जब भी जोडियां बनाना असान होता है फाइदे मन साबित हो सकता है तो 83 के समीकरण मजबूत है इसके अलावा यहाँ पर 43 के समीकरण मजबूत है जो मैं बता रहा हूँ आपको की 4 का अंक मैंने क्यों रखाए क्रोसिंग में तो 4 का अंक रखने का सबसे में कारण यही था कि कहीं न कहीं इस अंक की खुलने की संभावना काफी अच्छी है दूसरी चीज यह भी है कि फरिदाबाद में हाल फिलाल में 4 का अंक अच्छा खुल रहा है 04 का समीकरण भी यही बात बता रहा था तो काफी मज़ेदार वाली बात है नहीं होता तब भी कोई फरक नहीं पढ़ने वाला क्योंकि हम यहाँ पर गैसिंग कर रहे हैं गैसिंग में सफलता हैं विफलता हैं दोनों चलती रहती हैं यह सब आप भाखु भी जानते होंगे समझदार हो आप जब भी वीडियो को सुन रहे हो देख रहे हो अब यहाँ से बढ़ते हैं गाजियाबाद की लोकेशन पे गाजियाबाद में 03 के उपर क्या कुछ जोडी में हम रख सकते हैं तो भया मुझे लगता है यहाँ पर जो खेल बन सकता है न वो यह वाली जोडी 0-5 और 00 यह हरे पैन से इसलिए रखी गई है क्योंकि यह जोडी आपकी कहीं पर भी खुलने के चांस बन सकते हैं सबसे बेस्ट लोकेशन गाजियाबाद बन रही है गली में भी यह जोडी खुल सकती है आपके लिए फाइदा निकाल कर ला सकती है अच्छे से सुन लो समझ लो देख लो चांस है इस जोडी के जिस परकार से 0 लगातार खुल रही है कंपनी 0-5 खोल सकती है क्योंकि 0 की राशी पंजा होती है अगर कंपनी चाहे तो इस तरीके से पैटन को आजमा सकती है जाकर पुराने इस महीने के चार्ट को देखो पुराने तीन चार पांच दस दिन पुराने को आप देखो के लगातार तिग्गी खोली तो कंपनी ने 83 खोली क्यों खोली क्योंकि तिग्गी की family होती है तिरासी इसके अलावा जाके देखो लगातर चवा खोला तो चुरान वे खोली क्यों खोली क्योंकि भईया नहले की family होती है चवा इसी हिसाब से मैं आपको खेल समझा रहा हूँ जीरो का अंक घाजियाबाद में मैं फेवर करूँगा आपको कि भाई जीरो का अंक चांस बनाएगा, दोबारा से बनाएगा, बढ़िया बनाएगा, इस्तिमाल करने लायक बनाएगा, तो आप एक बार नजर मार लेना, मेरा आत्मविश्वास है इस जोड़ी के साथ, इस ल लिए आपको बढ़िया से समझाना, बढ़िया से बताना, ये सब काम मेरा है, इसलिए मैं आपके लिए वीडियो पर काम करता हूँ, अब यहां से बढ़ेंगे गली की तरफ, गली में 0-4 के उपर, क्या कुछ बहतरीन होते देख सकते हैं, तो मुझे लगता है कि 0-4 के आपको 6 के अंक पे विश्वास जो दिखाया था, गाजियाबाद में 0-4 जो खुली थी, माफ करना, फरिदाबाद में 0-4 खुली थी ये वाली, मैंने वहीं से सारे 6 के अंक पे विश्वास दिखाया था, इसलिए 6 के साथ जोडियां भी बनाई थी, लेकिन वो जोडि 68 के लूप में दिशावर में गई है, उमीद थी 6 खुलने का काम करके गया है, लेकिन थोड़ा सा दूर हो गया हमारी रीच से, लेकिन आज भी समीकरन है, पैटर्न है, सिस्टम हमारे सामने है, तो इसका इस्तेमाल करने की कोशिश करेंगे, इसके अलावा, चार पे अठा रख अगर आपका खुद का कुछ बनता हो, तो उस पर ज़्यादा विश्वास दिखा लेना, अगर आपको लगता है कि गेम पास नहीं हो रहा है, समझा अच्छा रहे हैं, लेकिन गेम निकल कर नहीं आ रहा है, तो मैं अपना काम बढ़िया से कर रहा हूं, राम जी की कितनी कि पर रहती है, किसका कितना विचार है, कितना किसकी सोच है, किसकी कितनी कितना लालच है, हर एक चीज का जो हिसाब है, वो राम जी पर है, वो भगवान पर है हमारे, तो इसलिए जो चीजे पास हो रही है, या फेल हो रही है, सब कुछ आपके लिए और मेरे दोनों के लिए हो रही हैं यहां से हमारी चीजें कोई मुझे छोड़ के चला जाएगा कोई सुनने के लिए जादा जुड़ जाएगा तो यह सब चीजें समीकरण बनते रहेंगे चीजें ऐसे ही चलती रहेंगी मैं मेरा काम अच्छे से करता हूँ कि अंके साथ बावाजी ने एक जोड़ी और दिये 43 की तो क्यों ना वो भी जोड़ ली जाए तो आप इस जोड़ी को यहाँ पर जोड़ोगे आपकी तीन जोड़ी हो गई तो आपका काम बन जाएगा अगर यहाँ पर चववा पास हुआ और 43 पास होती है तो 43 पीन की रख लूँगा फैलो या पास हो कोई दिक्कत नहीं अगर पास होगी तो मज़ा जाएगा तो यह होती है समझदारी यह होता है खेलने का तरीका अब अगर मैं आपको खेलने का तरीका समझाएं लग जाओ तो चालिस तरीके होतने खेलने के तो आप बिल्गुल कन्फ्यूज हो जाओगे इसलिए मैं आपको यह भी बोलता हूँ कि खेलना आप मुझसे बहतर जानते हो सबकी अपनी कलाएं है सबका अपना पैटरन है तरीका है किसको कितना खेलना है कैसे खेलना है यह सब आप मुझसे बतेरा बढ़िया जानते हो तो आप उसका फाइदा लो बस चीजों को समझ के चलोगे तो थोड़ा सा मेरे निकट रहोगे चीजों से फाइदा ले लोगे अगर सिर्फ और सिर्फ जोडियों पर विश्वास दिखाओगे या सिर्फ और सिर्फ वीडियो देखा म्यूट करके और आगे बढ़ गए तो कभी मेरी वीडियो आपके लिए फाइदे मन साबित नहीं होगी क्यूंकि मैं बात करता हूँ अंकगडित की अंकगडित समझते हो जो 34 ने मायाता है अंकगडित के 40 वीडियो पुरानी देख लो चाहें आने वाली 140 वीडियो देख लेना आपको समझ में आ जाएगा कि कितना अच्छा जानते हैं कितना अच्छा बताते हैं ये सब आपके लिए ही है बस इस्तेमाल कैसे करना है ये आपको देखना पड़ेगा अब यहां से दिशावर में 68 के उपर क्या कुछ बहतरिन कर सकते हैं तो भया 68 के उपर एक ही खेल समझ में आया इसकी फैमिली का 81 मजबूत है जो कि क्रोसिंग में एकका नहीं है इसके अलावा यहां पर 95 मजबूत है जो कि क्रोसिंग में दोनों ही जोडियां नहीं है तो जो भी भाई क्रोसिंग का इस्तेमाल करेगा 85 को अपनी गेम में सम्मिलित कर लेगा जोड लेगा तो आपको इससे फायदा हो सकता है अठे पर विश्वास है पूर्ण विश्वास है सुबा खुलने के दुबारा चांस बनेंगे जबकि आपका जो खेल है वो कुछ इसी परकार चलने वाला है तो यहां से जो बहतरीन था वो आपके सामने है जो भी जोडियां यहां से मस्त निकल कर आई वो आपके सामने है कैसे इस्तेमाल करनी है आप देख लेना विद लोकेशन पूरी कोशिश करी है जान फोक दिया कि भईया यहां से यह इसी लोकेशन में मजबूत बनने के चांस बनेंगे तो आप इसे देख लो, समझ लो पसंद आए तो इस्तेमाल कर लेना वरना भईया पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर जरूर कर देना उससे काफी मनोबल बढ़ता है दूसरे लोगों को भी दिखता है कि भईया जो यह बता रहे है काफी पसंद किया जा रहा है तो दूसरे लोग भी उससे आकरसित होते हैं तो मेरा भी थोड़ा सा वीडियो बढ़ेगा थोड़े सी रीच बढ़ेगी थोड़े से और लोग मुझे जानेंगे थोड़ा सा और मेरे अंदर जोश आएगा कि और अच्छे से काम करना है थोड़े और मैनत करनी है तो ये सब आपके सहारे से हो पाएगा मैं तो अपना काम कर देता हूँ थोड़ा सा आप भी मेरे लिए अपना काम कर दिया करो कल फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ तब तक के लिए सबी भाईयों को राम राम नमस्कार धेर सारा प्यार